नमस्कार, आप देख रही हैं next nine news political byte और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। देश में इस वक्त बवंडर मचाने वाली राजनीति चल रही है और इस राजनीति के बीच में एक नया चेहरा अचानक से आया और उसने अपना नाम यहां तक पहुंचा दिया कि हर जनता के दिल में उसका नाम है, हर किसी की जुबान पर उसका नाम है। कोई भी ये सब जानते हैं कि arvind kejriwal कौन है, आम आदमी पार्टी क्या है, हर कोई जानता है। यही वजह है कि इस वक्त तमाम विपक्षी नेता जो है वो घबरा गए हैं कि आखिरकार एक नई पार्टी सामने आई है और वो अपना रौब इतनी जल्दी कैसे बढ़ा सकती है, अपना रुतबा इतनी जल्दी कैसे बढ़ा सकती है। लेकिन देखिए, अगर कोई भी चीज इतनी जल्दी आगे बढ़ी है तो जाहिर सी बात है उसके पीछे कुछ ना कुछ तो अलग खेला जरूर हुआ होगा। देखिए, इसी आशंका के बीच में अभी भी जनता है कि आखिरकार arvind kejriwal इतनी जल्दी आगे कैसे बढ़ गए, क्या उन्होंने कुछ गलत किया था जिसकी बात आज लगातार विपक्ष उठा रही है। विपक्ष भी अपनी तरफ से जो है कोई भी कोई कसर नहीं छोड़ दी उनके खिलाफ बोलने में, और यही वजह है कि एक के बाद एक बड़े बड़े नेता जो है वो arvind kejriwal के खिलाफ बोल रहे हैं। इन्हीं में एक बड़ा बयान हम आपको सुनाने वाले हैं। ये बयान है गृह मंत्री amit shah का। जी हाँ, amit shah ने एक ऐसा बयान दिया है जो इस वक्त arvind kejriwal के लिए किसी जहर से कम नहीं है। तो सबसे पहले तो आप ये बयान सुनिए।
हमें कहा कहा गया कि चुनाव से डर डरकर हमने ये बिल लेकर आए। भाई हम तो डरे नहीं है चुनाव से। सुनिए ना, सुनिए, अधीर रंजन भी बोले, नहीं नहीं मैं आपको ना कह ही नहीं रहा हूं, कहा गया ऐसा कर कर बोला हूं। चुनाव से डर कर आ, डरने का स्वभाव हमारा नहीं है। चुनाव में हार जीत होती रहती है, तो इसी का निरसन कर रहा हूं। सुनिए ना, मैं मगर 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 मैं चुनाव से डरकर कैसे काम होता है वो बताता हूं। इंदिरा जी का चुनाव इलाहाबाद हाई कोर्ट ने निरस्त कर दिया। उसके बाद रातों रात जिस प्रधानमंत्री को इस सदन में वोट देने का अधिकार नहीं था, वो प्रधानमंत्री ने देश भर के सारे लोकतांत्रिक अधिकार छीनकर इमरजेंसी डाली। इसको डर कहते हैं, इसको डर कहते हैं। लोकसभा की मियाद, लोकसभा की मियाद एक साल बढ़ा दी, इसको डर कहते हैं। और और सुनिए सुनिए अभी सुनिए ना, सुनिए, माननीय अध्यक्ष जी, इमरजेंसी डर कर लाई गई थी। सारे लोकतांत्रिक पार्टियों के नेताओं को, लाखों लाखों लोगों को डर कर जेल की सलाखों के पीछे डाल दिया गया था। सारे अखबारों के एडिटोरियल यहां से तय होते थे। आकाशवाणी पर एक प्रसिद्ध गायक की आवाज को बैन कर दिया गया था। ड्यूएट ड्यूएट गाने भी सिंगल आवाज में आते थे। इसको डर कहते हैं। और क्या होगा मैं बताता हूं। जो लोग कह रहे हैं ना कि डर चुनाव के लिए, चुनाव के कारण डर से ये टाला गया है, वो डरते हैं। तो छह महीने बाद चुनाव होगा, क्यों क्यों डर है भाई? जनता ही करेगी। अगर जीतने का विश्वास है तो अभी क्यों चुनाव चाहिए? मैं देता हूं बाद में क्यों किया इसका जवाब भी। अगर जीतने का विश्वास है तो क्यों अभी ही चुनाव चाहिए? अच्छे काम किए तो छह छह महीने बाद भी चुनाव जीत सकते हो। डर इसको कहते हैं कि अभी चुनाव करा लो, आनन फानन में जीत जाए। मगर माननीय अध्यक्ष जी, मैं कहना हूं कह कहने आया हूं कि अगर किसी को डरना है तो किसको डरना है। ये पांच राज्यों के चुनाव का हवाला देकर कहते हैं कि परिणामों से भारतीय जनता पार्टी डर गई और आप पार्टी से डर गई। उत्तर प्रदेश में आप पार्टी तीन सौ उनचास सीटों पर चुनाव लड़ी, सभी पर जमानत जब्त। उत्तराखंड में सत्तर सीटों पर चुनाव लड़ी, अड़सठ सीटों पर जमानत जब्त। गोवा में उनचालीस सीटों पर चुनाव लड़ी, पैंतीस सीटों पर जमानत जब्त। पंजाब में अच्छा परफॉर्म करा, मणिपुर गए नहीं। हम किससे डरे भाई? मैंने सुना था।
arvind kejriwal के खिलाफ amit shah का ये बयान और इन दिनों उठ रहे उनके ऊपर कई सारे गंभीर सवाल, आप लोग के किस ओर इशारा कर रहे हैं कि arvind kejriwal सच में काफी ज्यादा गलत है और उनकी सच्चाई अब बाहर आने का वक्त आ गया है, या फिर arvind kejriwal की बढ़ती प्रमुखता को देख करके जो है अब विपक्षी एकता एकजुट होकर के arvind kejriwal को रोकने का काम कर रही है? कमेंट बॉक्स में आप हमें जरूर बताइएगा। अभी के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए next nine news political byte.